इन्फॉर्मेटिव क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आरटीई यानी राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत प्राइवेट स्कूलों में फ्री एडमिशन के लिए ऑनलाइन जो आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं और एक बार इनकी डेट पूरी हो चुकी थी, लेकिन फिर डेट को बढ़ाया गया है और अभी इसकी जो अंतिम तिथि है यहाँ पर 10 तारीख रखी गई है। 10 मई आवेदन की अंतिम तिथि है। इसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्या-क्या इसके लिए प्रक्रिया रहेगी, कितनी आपकी फीस लगेगी, क्या इसके नियम कानून कायदे हैं, तो सारे आज के इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। आवेदन आप कब तक कर सकते हैं, इसकी लॉटरी कब निकलेगी, लॉटरी निकलने के बाद में की क्या प्रक्रिया रहेगी, सारी प्रक्रिया मैं आपको समय-समय पर उपलब्ध करवाता रहूँगा। अगर आपने भी आरटीई के तहत ऑनलाइन आवेदन किया है तो आप लोग इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही लॉटरी सिस्टम से आपको स्कूल अलॉट होती है तो मैं आपको उसकी सूचना समय पर पहुंचा सकूं। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आपको ई मित्र के माध्यम से करना पड़ता है। कोई इसमें परेशानी वाली बात नहीं है कि आप लोग आवेदन कैसे करें, क्या करना पड़ेगा। तो आप लोग डायरेक्ट ई मित्र पर जाकर के और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए कोई चालान नहीं है, लेकिन आप मान सकते हैं 50 या 100 रुपये जो ई मित्र वाला है वो आपसे फॉर्म भरने के ले सकता है। इसके अलावा हम यहाँ पर बात करें तो इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें एक ही बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र, उसका एड्रेस प्रूफ, और अगर ओबीसी, एससी, एसटी इनसे है तो इनका कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, उनकी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आप उनमें से किसी एक डॉक्यूमेंट्स को जो मैंने आपको बताए हैं उनको चूज कर सकते हैं। राशन कार्ड का भी ऑप्शन आता है उसमें, तो आप पिता का राशन कार्ड है उसको लगा सकते हैं, या फिर उसका न, बच्चे का नाम भी उसके अंदर होना चाहिए। तो सारी प्रोसेस है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो जो डॉक्यूमेंट्स थे, आधार कार्ड, जन्म प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास, पिता का राशन कार्ड, ये सारी जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स जो एक स्टूडेंट्स के पास होते हैं। या अगर बच्चा छोटा है, मान लीजिए 3 साल 4 साल का है, तो आप एलकेजी में उसका एडमिशन करवा सकते हैं, और 6 से 7 साल का है तो आप उसका पहली क्लास में यानी प्रथम कक्षा में उसका एडमिशन करवा सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर जो बताया गया है एकदम से नॉर्मल प्रोसेस यहाँ पर होती है, आप उसके माध्यम से ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको टाइम फ्रेमवर्क यहाँ पर बता देता हूँ कि कब कब क्या होगा, सारी प्रोसेस आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए क्या होता है कि 10 तारीख तक आप लोग यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। 10 मई तक आप लोग ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इतने में आप लोगों का अगर जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास आपके पास में नहीं है तो वो भी आप लोग बनवा सकते हैं, बन जाएगा आराम से।
उसके बाद में तेरह मई को आपका यहाँ पर ऑनलाइन स्कूल अलॉट होगी, तो उसके बाद में आपके स्कूल के अंदर ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे कि आपने डॉक्यूमेंट्स सही लगाए हैं या सही नहीं लगाए हैं। तो उसके बाद में आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा और आपका जो बच्चा है वो पहली कक्षा से लेकर आठवीं तक प्राइवेट स्कूल के अंदर, जो स्कूल आप चूज करोगे, जिस गांव की आप चूज करोगे, उस गांव के अंदर उस स्कूल में पहली से लेकर आठवीं तक आपका जो बच्चा है वो प्राइवेट स्कूल के अंदर फ्री पढ़ेगा। और इस प्रक्रिया की सारी जानकारी मैं आपको समय समय पर उपलब्ध करवाता रहूँगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि तेरह मई को यहाँ पर स्कूल है वो विद्यालय आपका रिपोर्टिंग करना होगा। तेरह मई को आपको स्कूल अलॉट होगी और तेरह मई से लेकर के यहाँ पर आपको बीस मई तक यहाँ पर रिपोर्टिंग करना होगा। और उसके बाद में विद्यालय द्वारा आवेदन पत्रों की जाँच होगी। इसके अंदर तेरह मई से लेकर के चौबीस मई तक आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जाँच होगी। उसके बाद में अभिभावक द्वारा दस्तावेजों में अगर आप संशोधन करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं तेरह मई से लेकर के तीस मई दो हज़ार चौबीस तक। इसके बाद में आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि तेरह मई से लेकर के तीन जून दो हज़ार तेईस तक विद्यालय द्वारा रिक्वेस्ट किए जाने पर बालक द्वारा दस्तावेज री अपलोड नहीं करने पर अभिभावक द्वारा संशोधन किए जाने पर सीबीओ द्वारा जांच करना होगा, ठीक है। से समस्त आवेदन ऑटो वेरीफाई रहेगा छः जून तक, ठीक है। छः जून को इसकी प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, ऑटो वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पोर्टल द्वारा उपलब्ध आरटी सीट्स पर चयन करना। प्रथम चरण आवंटन होगा इसका सात जून दो हज़ार चौबीस से लेकर के पच्चीस जून दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है। इसके बाद में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि पोर्टल द्वारा उपलब्ध आरटी सीट्स पर चयन द्वितीय चरण होगा, इसमें होगा छब्बीस जुलाई से लेकर के और सोलह अगस्त तक चलता रहेगा। इसके बाद में यहाँ पर पोर्टल द्वारा उपलब्ध आरटी सीट्स पर चयन करना, सशुल्क बालकों के प्रवेश एवं बालकों के वरीयता के आधार पर, यानी अंतिम चरण आएगा यहाँ पर, ये अंतिम चरण रहेगा। तो इसमें आपको सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस से इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक इसकी अंतिम प्रक्रिया है वो कंप्लीट हो जाएगी। अब इसकी डेट है, इसमें फेरबदल भी किया जा सकता है और इन सारी डेट्स में अगर फेरबदल किया जाएगा तो वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर समय समय पर उपलब्ध करवाता रहूँगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट्स आरटी को लेकर के आए, RTE Admission की प्रक्रिया को लेकर के आए, तो उसकी जानकारी आपको समय पर मिल जाए। धन्यवाद।